सबको जय यीशु की। प्रभु यीशु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नवजीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन का ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए, समझने के लिए, उन वचनों के अनुसार जीवन बिताने की शक्ति, सामर्थ्य, कृपा, अनुग्रह मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज अगस्त की सात तारीख है, बुधवार है और आज के दिन का खास संदेश यह है भाइयों बहनों, अक्सर हम लोगों ने देखा बाइबल में जहां प्रभु के पास लोग आए, प्रभु ने या तो सवाल किया, क्या तुम विश्वास करते हो कि मैं तुम्हारे लिए कार्य कर सकता हूं? जब लोगों ने अपने विश्वास को व्यक्त किया, लोगों ने कहा जी हाँ प्रभु, हम विश्वास करते हैं कि आप यह कर सकते हैं, तब जाके प्रभु ने उनके जीवन में कार्य किया। या फिर लोगों ने अपना विश्वास प्रकट किया, तब प्रभु ने अपना कार्य किया। या फिर प्रभु ने अपने शिष्यों को जब नाव में यात्रा कर रहे थे, घबरा गए, डर गए आंधी तूफान को देखकर, तब उनसे ये सवाल किया, अल्प विश्वास में डरते क्यों हो? लेकिन मैं समझता हूं ये पहली जगह है जहां प्रभु ने कहा तुम्हारा विश्वास महान है। जहां तो पहली बार कहा जहां तुम्हारा विश्वास महान है। इस बात को लेकर हम आज के दिन में देखेंगे कहां पर किसके लिए प्रभु ने कहा कि तुम्हारा विश्वास महान है, और महान विश्वास के चलते उस व्यक्ति के जीवन में या उसके परिवार के परिवार के जीवन में क्या हुआ है, इस बात को हम लोग आज के दिन में सीखेंगे, आज के दिन में समझेंगे। यानी कि विश्वास हमारा ना अल्प हो, ना विश्वास हमारा ना कल्प हो, विश्वास हमारा थोड़ा हो या सोया हुआ हो या कमजोर हो, बल्कि हमारा विश्वास महान हो। इस महान विश्वास ग्रहण करने के लिए, महान विश्वास के साथ जीने के लिए प्रभु हमें बुलाता है। तो आज के दिन में प्रसंग हमें दिया गया है संत मत्ती के द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय पंद्रह पद संख्या इक्कीस से अट्ठाईस का प्रसंग है। इस प्रसंग में हम लोग देखते हैं एक कनानी स्त्री को, एक कनानी स्त्री प्रभु के पास आके अपनी बेटी के लिए पुकार पुकार कर कह रही थी, प्रभु दाऊद के पुत्र मुझ पर दया कीजिए, मेरी बेटी एक अवधूत द्वारा बुरी तरह से सताई जा रही है। अपनी बेटी के निवेदनों को लेकर प्रभु के पास आती है और प्रभु से विनती करती है। और ये अगर इसमें बड़े ध्यान से हम पढ़ें, चार बार विनती किया गया उस उसकी बेटी के उस परेशानी को लेकर प्रभु से, लेकिन प्रभु का उत्तर देखिए, हर बार का उत्तर देखिए। पहली बार जब प्रभु से विनती किया उस स्त्री ने, मेरी दाऊद के पुत्र मुझ पर दया कीजिए, मेरी बेटी अवधूत द्वारा बुरी तरह सताई जा रही है। ईसा ने उसे उत्तर नहीं दिया। पहली बार उसने उत्तर नहीं दिया।
और उसके बाद उसके शिष्यों ने, प्रभु के शिष्यों ने प्रभु के पास आके कहा, वो हमारे पीछे चिल्लाती हुई आ रही है, प्रभु आप उनकी पुकार सुनकर उसका विदा कर लीजिए। तब प्रभु ने उत्तर दिया, लेकिन एक प्रकार का नकारात्मक उत्तर दिया। उसके बाद तीसरी बार वो स्त्री फिर फिर प्रभु को दंडवत करते हुए बड़े बड़े ईमानदारी से, बड़े विनम्रता से प्रभु के पास आके प्रभु को दंडवत करते हुए अपना निवेदन रखते हुए कहते हैं, प्रभु मेरी सहायता कीजिए, प्रभु मेरी मदद कीजिए, मेरी सहायता कीजिए। इस पर भी प्रभु का उत्तर एक प्रकार से नकारात्मक था, निगेटिव था। प्रभु ने क्या उत्तर दिया? ईसा ने उत्तर दिया, मैं केवल इज़राइल के घराने की खोई हुई भेड़ों के पास भेजा गया हूँ। इतने में उस स्त्री ने आकर ईसा को दंडवत किया और कहा, प्रभु मेरी सहायता कीजिए। ईसा ने उत्तर दिया, बच्चों को रोटी लेकर पिल्लों के सामने डालना ठीक नहीं है। यानी कि प्रभु ने जो उत्तर दिया बहुत ही नकारात्मक सा उत्तर रहा। यानी कि स्त्री तब भी पीछे नहीं हटती है, भले उसकी, उसके पुकार की सुनवाई नहीं होती, उत्तर मिलता तो नकारात्मक उत्तर मिलता है, किसी प्रकार से उम्मीद नहीं लग रही है, उसके बावजूद उम्मीद रखकर निराशजनक परिस्थिति में आशा रखते हुए वो स्त्री अपनी प्रार्थना में लगी रहती है, प्रभु से विनती करती है। जब इस प्रकार से अपने विश्वास को बुलंद रखते हुए प्रभु के साथ वो प्रार्थना में लगी रही, बनी रही, जुड़ी रही और इस प्रकार से अपना विश्वास को व्यक्त करती रही, तब जाके प्रभु क्या कहता है, तुम्हारा विश्वास महान है नारी, तुम्हारा विश्वास महान है। क्योंकि उस स्त्री ने कहा था, बच्चों की रोटी लेके पिल्लों के सामने डालना ठीक नहीं है। उस स्त्री ने उत्तर दिया, जी हाँ प्रभु, फिर भी स्वामी के मेज से गिरा हुआ चूरा पिल्ले खाते ही हैं। इस पर ईसा ने उत्तर दिया, नारी तुम्हारा विश्वास महान है, तुम्हारी इच्छा पूरी हो। और उसी क्षण उसकी बेटी अच्छी हो गई। यानी कि कई बार हमारे विश्वास की परीक्षा हो सकती है। हमारे विश्वास सोया हुआ विश्वास है, अल्प विश्वास है, कमजोर विश्वास है, किस प्रकार का विश्वास है, इस बात की परीक्षा हो सकती है। विश्वास महान होगा, प्रभु हमारी प्रार्थना सुनेगा। पहली बार नहीं तो दूसरी बार, दूसरी बार नहीं तो तीसरी बार जरूर हमारी प्रार्थना की सुनवाई होगी, हमें उत्तर मिलेगा। क्योंकि जो प्रार्थना हम लोग विश्वास से करते हैं वो प्रार्थना प्रभु के कानों तक पहुंचती है और प्रभु हम सबों को उत्तर देता है। और आज के पहले पाठ जो नबी यिर्मयाह का ग्रंथ से लिया गया है, अध्याय इकतीस प्रसंग का एक से सात का प्रसंग में हम सबों को ईश्वर हमें बताता है, मैं अनंत काल से तुमसे प्यार करता आ रहा हूँ, इसलिए मेरी कृपा दृष्टि निरंतर तुम पर बनी रही। यानी कि ईश्वर जो हम सबों से बेहद प्यार करने वाला वो ईश्वर हम सबों को बताता है वह कैसे हमसे प्यार करता है, कैसे प्यार करता आ रहा है। कई बार हम सवाल करते हैं, ईश्वर हमसे कैसे प्यार करता, हमारी प्रार्थना नहीं सुनता, हमारी प्रार्थना के उत्तर नहीं देता। इस प्रकार से हम बुनबुनाने लगते हैं ईश्वर के खिलाफ। हमारा ईश्वर कहता है किस प्रकार से हमसे प्यार करता है। इसलिए ईश्वर कहता है, मैं अनंत काल से तुमसे तुमको प्यार करता आ रहा हूं, अनंत काल से, असीम काल से तुमसे प्यार करता आ रहा हूं, इसलिए मेरी कृपा की दृष्टि निरंतर तुम पर बनी रही। यानी कि हम सबों पर ईश्वर की कृपा की दृष्टि बनी रहती है। वो ईश्वर अनंत काल से हम सबों से सबों से प्यार करता आ रहा है। इसलिए उस ईश्वर के पास जाएं दृढ़ विश्वास के साथ, मजबूत विश्वास के साथ, और प्रभु के पास जाके हमारा निवेदन प्रस्तुत करें। और प्रभु हम सबों से यही कहेगा, तुम्हारा विश्वास महान है, तुम्हारी इच्छा पूरी हो, जो तुम्हारी प्रार्थना है वो पूरी हो। और इस प्रकार से प्रभु हमें आशीष देने के लिए तत्पर है, तैयार है। इसलिए भाइयों बहनों, आज के प्रसंग को और गहराई से हम ग्रहण, ग्रहण करें, जिसको हमने सुना है उस पर मनन चिंतन करें, प्रभु से प्रार्थना में जाएं विश्वास के साथ। निश्चित रूप से विश्वास के द्वारा हम प्रभु के हृदय को छू सकते हैं और प्रभु हमें छुएंगे और इस प्रकार से हमारे जीवन में आशीष और बरकतें आएंगी, चिन्ह चमत्कार प्रकट होंगे। जहां विश्वास है वहां पर सब कुछ संभव है। स्वयं प्रभु यीशु मसीह ने इस बात को हम सबों से कहा है। इसलिए बुलंद विश्वास के साथ, मजबूत विश्वास के साथ, महान विश्वास के साथ प्रभु के पास जाएं। प्रभु हमारी प्रार्थना सुनता है और हमें।